दोस्तों, इस दुनिया में एक से बढ़कर एक अजीबो-गरीब लेकिन बेहतरीन जगह मौजूद हैं, जिसको देखकर कोई भी दंग रह जाए। कुदरत ने इस धरती पर ऐसे ऐसे कमाल किए हैं जिनको देखकर लोग सोच में पड़ जाते हैं। गर्मी की छुट्टियाँ हो या फिर एक नॉर्मल छुट्टी हो, हर कोई जिंदगी में एक ना एक बार समुद्र देखने का ट्रिप तो प्लान करता ही है। और अगर बात करें भारत की, तो समुद्र देखने के लिए सबसे पसंदीदा जगह है गोवा, जहाँ दुनिया भर से लोग अपनी छुट्टियाँ बिताने आते हैं। समुद्र के किनारे पर घूमने की बात ही अलग है और वहाँ का नज़ारा देखना तो अलग ही आनंद का एहसास दिलाता है। दोस्तों, इसके लिए गोवा के अलावा पूरी दुनिया में बहुत से बीच हैं जहाँ लोग अपनी छुट्टियाँ मनाने जाते हैं। आमतौर पर बीच अपनी सुंदरता से जाने जाते हैं, लेकिन क्या आपने कोई विचित्र बीच का नाम सुना है? तो सबसे अलग हट के एक जगह बताने जा रहे हैं जिसका नाम है ग्लास बीच। जी हाँ, सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, मगर रूस में एक ऐसा बीच है जो कांच की बोतलों से तैयार किया गया है। इस बीच को देखने के लिए दूर-दूर से लोग आना पसंद करते हैं और छुट्टियाँ होते ही इस बीच की सुंदरता देखने और परिवार के साथ समय बिताने यहाँ चले आते हैं। लेकिन दोस्तों, आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि एक ग्लास बीच कैलिफोर्निया में भी है, लेकिन जिस बीच की हम बात करने जा रहे हैं वो Ussuri Bay Russia में मौजूद है। तो बता दें दोस्तों, रूस में बने इस बीच का नाम ग्लास बीच है, जो दुनिया भर में पर्यटकों के बीच बेहद चर्चित है। इसके खास होने का कारण यहाँ की बोतलें हैं। जी हाँ दोस्तों, बोतल, जिन्हें हम आप कूड़ा समझकर फेंक देते हैं। दरअसल इस बीच को कांच की बोतलों से तैयार किया गया है, जो कि इसे बेहद आकर्षित बनाता है। जब भी आप इस बीच पर आएँगे तो आपको यहाँ पर चारों तरफ रंग बिरंगी कांच के टुकड़े दिखाई देंगे। ऐसे में ये दृश्य देखने में बेहद मनमोहक और सुंदर लगता है। इतना साफ और सुंदर होने के बाद भी हम इंसान जहाँ पहुँच जाए वहाँ गंदगी ना करें तो ये हो ही नहीं सकता। दोस्तों, इस बीच के बनने की बात कुछ अलग और अनोखी है। दरअसल कहा जाता है कई साल पहले इस बीच के किनारे बैठकर लोग शराब पिया करते थे, क्योंकि उस दौर में बीच किनारे बॉटल लेकर बैठने का तो ट्रेंड जैसा ही बन गया था। अच्छा, पीते तो पीते थे और साथ ही अपनी खाली बोतलों को वहीं पर फेंक देते थे, जिससे वहां कूड़ा फैलने लगा। इस कारण से सरकार ने इस बीच पर जाने की रोक लगा दी और इस बीच को बंद ही कर दिया था। लेकिन बाद में कुछ अनोखा हो गया दोस्तों। बाद में कांच की टूटी रंग बिरंगी बोतलों के ढेर सुंदर पत्थरों में बदल गए, जिससे वह बीच आकर्षण का केंद्र बन गया और ये देखने में बेहद ही सुंदर और कुछ हट के लगने लगा। और यही नहीं, आपके लिए ये विश्वास करना लगभग नामुमकिन होगा कि ग्लास बीच एक सदी से भी कम समय पहले एक डंप साइट भी हुआ करती थी। लेकिन ग्लास बीच बनने के बाद भी सरकार को कांच के बने बीच पर घूमना लोगों के लिए खतरे के रूप में दिखा, क्योंकि कांच लोगों को नुकसान पहुँचा सकती थी और लोग इससे चोट खा सकते थे।
इस सतर्कता को ध्यान में रखकर सरकार ने यहाँ पर पूरी तरह जाने पर पाबंदी लगा दी। मगर दोस्तों, कुछ साल बाद जब वे रंग बिरंगे कांच के टुकड़े सुंदर पत्थरों में बदल गए तो इस बीच की सुंदरता में चार चाँद लगने लगे। फिर उसकी खूबसूरती को देखते हुए सरकार ने पर्यटकों को यहाँ खींचने का सोचा और फिर इस अनोखे बीच से कांच की छटनी करके इस बीच को यात्रियों द्वारा घूमने की छूट दे दी। बता दें दोस्तों, अब इस सुंदर और अलग बीच का नज़ारा देखने के लिए देश विदेश से लोग यहाँ उमड़ते हैं और यहाँ आना पसंद करते हैं। इस बीच के इतने अनोखे होने के कारण यहाँ लोगों की भीड़ कम नहीं पड़ती। तो दोस्तों, आप कब ये ग्लास बीच पर जाने का प्लान कर रहे हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएँ। तो ये था वीडियो का अंत। कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताएँ। हम डेली ही ऐसी रोचक वीडियोस लेकर आते हैं अपने चैनल पर। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आखिर तक बने रहने के लिए शुक्रिया।